नमस्कार, मैं jyoti nishad और आप देख रहे हैं Paryavaran Post. पर्यावरण संतुलन को ध्यान में रखते हुए यदि हम सोचें तो मानव जीवन में पक्षियों का बहुत बड़ा महत्व है। आकाश में उड़ते हुए ये पक्षी पर्यावरण की सफाई में बहुत बड़ा प्राकृतिक साधन है। गिद्ध, चीले, कौवे और इनके अलावा कई और पशु पक्षी भी हमारी प्रकृति के लिए ऐसी then है जो उनके समस्त कीटों, जीवों और प्रदूषण फैलाने वाली वस्तुओं का सफाया करते हैं, जो धरती पर मानव जीवन के लिए खतरा पैदा कर सकते हैं। कितने पशु पक्षी हैं जो कीट कीटाणुओं तथा प्रदूषण युक्त वस्तुओं को खाकर मानव जीवन के लिए उपयोगी वनस्पति की रक्षा करते हैं। ऐसे पशु पक्षियों का ना रहना और लुप्त हो जाना मनुष्य के लिए बहुत ज्यादा हानिकारक है। एक रिपोर्ट के मुताबिक गिद्ध, चीले, बाज और कौवे तथा अनेक प्रजाति के ये पक्षी प्राकृतिक संतुलन रखने के लिए अपना असाधारण योग देते हैं। मानव जीवन के लिए इन पक्षियों का जो महत्व है उसका अनुमान हम ठीक से लगा भी नहीं सकते। यदि स्थिति ऐसी ही बनी रही तो भविष्य में हम अनुभव कर पाएंगे कि पशु पक्षियों के छिन जाने से हम कितने बड़े घाटे में आ गए हैं। रिपोर्ट के अनुसार मनुष्य के लिए बहुत बड़ी और गंभीर चिंता का विषय है कि इन पक्षियों की संख्या दिन प्रतिदिन कम होती जा रही है। कौन नहीं जानता कि चीले और गिद्ध मृत पशु पक्षियों को अपना आहार बनाकर पर्यावरण को स्वच्छ बनाए रखने का कर्तव्य पूरा करते हैं। ये मृत जानवरों के शव को गलने, सड़ने और प्रदूषण फैलाने से पहले उनका सफाया कर देते हैं। इससे धरती का वातावरण विषैला होने से बचा रहता है। गिद्ध और चीले ही नहीं, कौवे भी पक्षियों की उस श्रेणी में आते हैं जिन्हें प्रकृति ने मनुष्य के लिए स्वच्छ कार बनाकर भेजा है। ये पक्षी कूड़े करकट में ढेरों में पड़ी गलने सड़ने वाली वस्तुओं को खाकर समाप्त करते हैं। रिपोर्ट में कहा जाता है कि हमारी चिंता का विषय यह है कि जिस प्रकार गिद्ध और चीले हमारे आकाश से गायब होती चली गई हैं, इसी प्रकार अब कौवे भी हमसे विदाई लेते जा रहे हैं। फिलहाल के लिए बस इतना ही। ऐसे ही पर्यावरण से जुड़ी खबरों के लिए देखते रहें Paryavaran Post.
Subscribe करें Paryavaran Post.